आज विशेष रूप से हमारे बीच में उपस्थित आध्यात्मिक गुरु श्री अनीश जी को प्रणाम। आज के इस विशेष कार्यक्रम में सुरुचि प्रकाशन के द्वारा ये विशेष पुस्तकों का विमोचन आज हो रहा है और सुरुचि प्रकाशन के सभी राजीव जी और रजनीश जी और सभी लेखक हमारे सभी मित्र ही हैं, अरुण आनंद जी, अमित जी, तो सभी को बहुत बधाई। और आज ये जो पुस्तकों का विमोचन हुआ है तो संयोग ऐसा हुआ कि दोनों पुस्तकें मुझे देखने का मौका मिला और ये कॉमिक्स तो मैंने वर्ड टू वर्ड मतलब शब्दशः पढ़ने का मौका मिला, तो काफ़ी अच्छा है और प्रभावी रूप से। अभी इसमें कुछ मुझे तुरंत कमेंट नहीं करना है क्योंकि जो मुझे कमेंट करनी थी मैंने छपने से पहले कर दी और उन्होंने शायद उसमें वो सारे चेंजेस भी कर दिए हैं, इसलिए अच्छा है, बहुत बढ़िया। तो बधाई, क्योंकि अरुण आनंद जी की पुस्तक तो अंग्रेजी में है, शायद बाद में हिंदी आएगी, तो मतलब रेंज बड़ी है, मतलब बिल्कुल केवल अंग्रेजी पढ़ने वालों के लिए भी है और बिल्कुल बालक जो बिल्कुल हिंदी में कॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी। तो सुरुचि की ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी अच्छी है, तो ऐसी ही मतलब ऐसी ही रेंज इतनी बड़ी रखे और साथ में अब ये आजकल ऑडियो वीडियो ये सारी सारे फॉर्मेट अब बड़े महत्वपूर्ण हो गए हैं, तो मुझे लगता है ये सारे विषयों की चिंता अब सुरुचि प्रकाशन निश्चित करेगा, ये अपेक्षा। तो आप सबको राम जन्मनवमी की बहुत बहुत शुभकामना और जय श्री राम हम सबके लिए। और जय श्री राम। हम सब भाग्यशाली है कि मतलब वास्तव में ऐसे लगता है कि राम का युग प्रारंभ हो गया, क्योंकि हम उस युग में हम लोग उपस्थित हैं। मैं कई बार कल्पना करता हूँ कि जब मैं ये Ram Mandir का जब प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो मैं कल्पना कर रहा था कि वो लोग कितने भाग्यशाली होंगे कि जब हजारों साल पहले अपने दक्षिण में मतलब रावण का वध करने के बाद, उसका पराजय करने के बाद भगवान श्री राम अयोध्या में आए होंगे और तब पूरे अयोध्यावासी और देश देश विदेश के सब जो प्रमुख प्रतिनिधि थे वो वहाँ उपस्थित हुए थे।
और वो कितना मतलब अद्भुत आध्यात्मिक प्रसंग होगा कि किस कैसी एक अनुभूति होगी मतलब। तो मुझे लगा कि ये जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम था उसमें ही उसी प्रकार से देश के सब प्रमुख लोग आए, पूरे देश भर में उसको मनाया जा रहा है। तो मुझे लगा कि ये ऐसा उस समय ही हुआ होगा और हम उतने हजारों वर्षों के बाद हम लोग ऐसे भाग्यशाली लोग हैं कि हमें इस समय जब भगवान श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा मंदिर हो रहा है उस समय हम मनुष्य जीवन प्राप्त किए हैं। ये वास्तव में बड़ा अद्भुत ऐसा अनुभूति मुझे हुई और मुझे लगता है कि आ, मतलब इसका वर्णन मैं नहीं कर सकता, शायद हमारे आध्यात्मिक गुरु है वो शायद इसका वर्णन कर पाएंगे, लेकिन मेरे पास तो इसके लिए शब्द नहीं है। लेकिन एक सामान्य व्यक्ति की तरह मेरी अनुभूति जो थी वो मुझे लगा कि आपसे मैं इसको बताऊं कि किस तरीके से अनुभूति उस दिन हो रही थी। और जब जब भी उसका स्मरण होता है तो वास्तव में उसका एक अलग ही एक आनंद प्राप्त होता है। और ये आनंद वास्तव में जिनको समझ में आया वो भाग्यशाली है, लेकिन जिनको समझ में नहीं आया उनको भी ये आनंद समझ में आए, ये अनुकंपा जो और राम जी की जो है वो उन तक भी पहुंचे, ये मुझे लगता है कि हर राम भक्त का कर्तव्य है और ये महत्वपूर्ण कर्तव्य है। राम को अपने हृदय में रखे लेकिन अपने तक सीमित न रखे, क्योंकि भगवान राम ने सभी से कहा कि मैं सबका हूं, मतलब आपका भी हूं, भरत का भी हूं, मैं लक्ष्मण का भी हूं, लेकिन फिर भी मैं सबका हूं। तो ये जो एक उनके जीवन का बहुत महत्वपूर्ण संदेश है। तो इसलिए हम लोग हम लोग समझ गए, हमें भाग्य मिला कि हमें ये अनुभूति मतलब इसका महत्व हमें समझ में आ गया। बहुत लोग हैं, करोड़ों लोग जिनको जिन तक ये बात नहीं पहुंची अभी और जिन तक ये शुभ संदेश नहीं गया है, ये बात नहीं पहुंची है, ये भाव नहीं पहुंचा है। तो मुझे लगता है कि ये बात और ये भाव पहुंचाना अत्यंत आवश्यक है। और इस दृष्टि से ये जो महत् कार्य है विभिन्न प्रकार के माध्यमों से ये पहुंचाना, ये मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा कार्य हुआ है। और इस बार बड़ी अच्छी बात थी कि हमारे सभी प्रचार माध्यमों ने, भारत के सभी प्रचार माध्यमों ने बहुत सकारात्मक रूप से एक पूरे भाव से मतलब ये बात सभी लोगों तक पहुंचाई। और ये ये मतलब वो बिल्कुल साधुवाद के पात्र है, क्योंकि उनके कारण करोड़ों करोड़ों लोगों को उसकी प्रत्यक्ष अनुभूति मिली।
उस भाव की भी अनुभूति मिली, उसका वर्णन सुनने को मिला, पढ़ने को मिला, देखने को मिला, तो वास्तव में एक उत्सव बन गया। मुझे याद है उस दिन अयोध्या में था, तो अयोध्या में आ, मतलब आ, वो घटना बताने से पहले पहला पृष्ठभूमि बताना ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग, मैं नागपुर का हूँ और 83 में मेरा जस्ट टेंथ हुआ था और नागपुर भारत में एकता यात्रा निकली थी। एकता यात्रा 83 में, एकता यात्रा देश के तीनों कोनों से नागपुर में आकर एकत्रित हो गई और वो पूर्ण हो गई, वहाँ पूर्णाहुति वहीं हो गई नागपुर में। और बिल्कुल एक जस्ट स्कूल से निकले हुए युवा के रूप में मैंने नागपुर में उसके स्वागत का अनुभव लिया और उसको देखने के लिए जिस प्रकार से लोग आ रहे हैं, पूरा समाज आ रहा है और उसका पूरा वर्णन हम लोगों ने जो सारे यात्राओं का अनुभव लेकर नागपुर आए थे, उनका हमने मतलब एक एक से अनुभव जो पूरा सुना, ऐसे लग रहा था कि मतलब जो भारत है वो भारत एक अद्भुत है, उसकी अनुभूति उस दिन हो रही थी। लेकिन देख रहा था कि धीरे धीरे राम जन्मभूमि का विषय शुरू हुआ और कैसे कैसे प्रश्न उठाए जा रहे थे, कैसे कैसे वर्णन किए जा रहे थे, मतलब लगता था कि हम कहाँ हैं, मतलब शायद ब्रिटिश काल में भी ऐसे वर्णन नहीं हुए होंगे। और मैं एक दिन पढ़ रहा था कि ब्रिटिश काल में ऐसे वर्णन नहीं हुए और जब मुगल काल में Ram Mandir का ढाया गया उस समय भी हिंदू धर्म, उसकी उपस्थिति, उसके बारे में इतनी अवहेलना की बातें नहीं लिखी गई। कुछ दिनों पहले मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से सूची मंगवाई थी कि भाई वहाँ कौन से कौन से हमारे आध्यात्मिक ग्रंथ हैं जिनके पर्शिया में, पर्शियन भाषा में, उर्दू भाषा में, अरबी में अनुवाद हुए हैं और जिसकी उपलब्धता है। तो उनका मैंने कालावधि भी मंगवाया कि किस काल में ये अनुवाद हुए हैं। तो बहुत एक लंबी सूची मुझे मिली कि इतने सारे अनुवाद उस काल में भी हुए, उस काल में भी हुए और इन ग्रंथों का, उस ज्ञान का सम्मान भी हुआ और उनको पहुंचाया भी गया। इतने मुक्त रूप से उस काल में भी अगर ये चीजें हो रही थी तो मुझे बड़ा आश्चर्य लगा कि ये क्या हो रहा है, मतलब ये हमारे देश में ऐसी कौन सी पीढ़ी आ गई, कौन सी रचना आ गई, कौन सी ऐसी मजबूरी आ गई। मैं मेरे जैसे विद्यार्थी को लगता था कि क्या हम कौन से काल में चल रहे हैं, कौन सी कौन सी परिस्थिति है, कोई विदेशी ऐसे लोग हैं कि जो राम के विरोधी है, उनकी सरकार है, कहाँ से लोग आ गए, किनका दबाव है, किनका भय है, किसके कारण ये हो रहा है। तो जब, और मुझे लगता है कि यहाँ बैठे हुए लोगों को मुझे उसका वर्णन करने की जरूरत नहीं, ये लगातार चल रहा था।
परंतु जब मैंने आ, उस दिन जब अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो बहुत बड़ा एक मीडिया सेंटर बनाया गया था और मीडिया सेंटर में मुझे लगता है 500 से ज़्यादा ही सब पत्रकार थे और बहुत सारे स्क्रीन्स लगाए थे, हर चैनल वहाँ दिखाया जा रहा था, कितने सारे लोगों की बैठने की व्यवस्था थी, सब बैठे हुए थे। और आ, मैं तो मंदिर परिसर में था, लेकिन हमारे जो कई सारे कार्यकर्ता थे वहाँ से लगातार वो मुझे वीडियो भेज रहे थे वहाँ का कि कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, वीडियो, फोटो और ऑडियो में सुना रहे थे मुझे। तो उन्होंने मुझे जो जैसे ही प्राण प्रतिष्ठा का दृश्य हुआ, उन्होंने मुझे वहाँ का फोटो भेजा। सारे पत्रकार लोग खड़े होकर जय श्री राम कर रहे और ऐसा ही उत्साह, तो मुझे एकदम पूरा जैसे फिल्म की तरह पूरी रिवर्स फिल्म चली कि कहाँ से गाड़ी शुरू हुई थी और कहाँ पहुंची। और मेरे लिए वो वो भी प्राण प्रतिष्ठा जितना ही एक सुखद अनुभव था। और इसलिए मैं इसलिए कह रहा था कि मैं आ, उस दिन के लिए तो सभी लोगों को, मीडिया के लोगों को भी साधुवाद लगातार देता हूँ। तो ये परिवर्तन यूं ही नहीं हुआ है, ये परिवर्तन की भी बहुत एक लंबी गाथा है। मतलब इसमें भी जैसे 500 वर्षों का संघर्ष है, वो भी ये, वो संघर्ष तो शायद विदेशियों से था। वो संघर्ष में साफ था कि कौन आगे कौन सामने है आपके, बिल्कुल साफ था और इसलिए सीधा संघर्ष था। उस सीधे संघर्ष में अपनों से संघर्ष नहीं करना था, अपनों से नहीं था वो संघर्ष। वो संघर्ष विदेशियों से था, विधर्मियों से था, जो शायद आपकी आस्थाओं को सम्मान नहीं करते, जो शायद आपकी श्रद्धा को नहीं समझते, आपके श्रद्धा स्थान को सम्मान नहीं करते, उनसे वो संघर्ष था। परंतु और उसमें बहुत सारे लोगों ने किसी भी बात की परवाह न करते हुए, किसी भी बात की, उन्होंने अपना ये संघर्ष जारी रखा। और इसलिए भारत के इतिहास में नहीं, विश्व के इतिहास में इतना व्यापक संघर्ष अपने देश के सम्मान के लिए, इसलिए वो कहते हैं ना कि ये मिट गए यूनान मिश्र मिट गए, मिटती हस्ती, मतलब ये जो ये जो कहा गया है वो वास्तव में एकदम सच है। क्योंकि मिटती तो उनकी हस्ती है जो अपनी अपने सिद्धांतों को, अपने प्रतिष्ठा को, अपने स्वाभिमान को छोड़ देते अपने अपने व्यवहारिक जीवन के लिए। लेकिन वो समाज जो अपने व्यवहारिक जीवन को दांव पर लगा देता है, अपने रोज के जीवन को, लेकिन अपने स्वाभिमान को नहीं छोड़ता, उसकी हस्ती रह जाती है, वो भारत की हस्ती है मतलब। और इसीलिए हमारे लिए राम का मतलब ये बहुत महत्वपूर्ण है।
और इस दृष्टि से मुझे लगा कि ये एक बहुत ही अत्यंत महत्वपूर्ण हमारे देश के हजारों वर्षों के इतिहास में ये एक ऐसा ऐतिहासिक स्थान है, क्षण है कि जो आने वाले कितने सालों तक वो माना जाएगा, समझाया जाएगा। कभी-कभी लोग पूछते हैं कि अच्छे काम के लिए समय भी लगता है। अब Ram Mandir बना तो Ram Mandir के लिए थोड़ा समय ज़्यादा लगा। क्यों लगा? तो मंदिर ऐसा बनना चाहिए, ये हमारा भगवान राम का मंदिर है तो हजार वर्ष तक कम से कम ये किसी तूफान से, आग से, भूकंप से, किसी भी तरीके से इसको धक्का नहीं लगना चाहिए। तो नींव बनने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, बहुत टाइम लगता है नींव बनने में। और इसलिए नींव देखना पड़ता है कि वो कैसे होगी, मजबूत कैसे होगी, कितने धक्के खा पाएगी और कैसे रहेगी। जब जिस समाज की, जिस मंदिर की नींव मजबूत होगी वो कभी नहीं टूटेगा, लंबे समय तक चलेगा। तो समाज भी ऐसा ही है, समाज की नींव मजबूत होना जरूरी है। जिस समाज के तत्व मजबूत होते हैं, जिस समाज की श्रद्धा मजबूत होती है, जिस समाज का ज्ञान मजबूत होता है और जिस समाज का अभ्यास मजबूत होता है, वो समाज हजारों वर्षों तक चलता है। लेकिन समाज मनुष्य, जो समाज मनुष्य है, वस्तु नहीं है। क्योंकि वस्तुएं ईंट को रख दिया, सीमेंट को रख तो रख दिया तो वो अपने हिसाब से चलती रहेगी। मनुष्य को दिमाग भी है, तो उसमें इधर उधर का बिखराव की संभावना रहती है। और अगर वो कई लोग, कई बार लोग पूछते हैं, मैं आजकल संघ की जिम्मेदारी है तो कई लोग पूछते हैं कि भाई संघ की शताब्दी आ रही है तो संघ को सौ वर्ष क्यों लगे? मैंने कहा भाई संघ पाँच साल वाले हिसाब के लिए तो संघ काम नहीं करता। संघ तो हजारों वर्ष के लिए ऐसे समाज को, ऐसे राष्ट्र को विकसित करना चाहता है, बनाना चाहता है कि जो ऑटो मोड पे चले, अपने आप ही ऐसा मजबूत हो जाए, अगर कोई कमी आ जाए तो अपने आप ही उसकी शुद्धि हो जाए। ऐसा समाज बनाना चाहता है तो उसके लिए ऐसी बिल्डिंग अगर समाज की बनानी है तो नींव बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, काफी काम उसकी भी करना पड़ता है। अगर नींव पक्की हो जाए तो फिर गाड़ी चल पड़ेगी। इसीलिए कभी-कभी बड़े मजबूत काम करने के लिए समय लगता है और समय लेना चाहिए। अगर अच्छी कई लोग हैं, कई लेखक हैं बड़े, मैंने तो मतलब इन्होंने बताया अनेकों पुस्तक, अनेकों वगैरह नहीं, अनेकों छोटी-छोटी पुस्तक लिखी है। पुस्तक मैंने एक ही लिखी, उसका अनुवाद था, क्योंकि मुझे पता है एक पुस्तक लिखने में बहुत परिश्रम होता है। कुछ है लोग जो बारी-बारी से पुस्तकें लिखते रहते हैं, मुझे तो पता लगने लगता कि how they write it. तो मुझे पता है कि अरुण आनंद जी ने इसके लिए भी काफ़ी प्रयास किया। अब अगली किताब भी लिख रहे हैं वो, उसके लिए भी बहुत लंबा लंबा, हर महीने में पंद्रह दिन मुझे लगता है लगातार लगा रहे। तो ये एक लंबा, कोई भी काम करना है तो एक बड़ा मतलब लंबा परिश्रम का काम होता है और उसके लिए बड़ा परिश्रम का काम करना होता है।
राम के संदर्भ में दो तीन बातें केवल बताना चाहूँगा। एक है महत्व का विषय होता है राम का मतलब राम राज्य। अब कई लोग सोचते हैं कि आज के ज़माने में राम राज्य संभव है क्या? मतलब क्या मनुष्य इतने प्रामाणिक हो सकते हैं? क्या राम के समय के अनुसार इतनी प्रामाणिकता से, इतने परस्पर प्रेम से, इतने न्यायपूर्ण तरीके से, इतने लोगों के लिए एक दूसरे की चिंता करने वाले धर्म के मार्ग से लोग चल सकते हैं क्या? ऐसे कभी-कभी लोगों के मन में तो उनको लगता है राम राज्य एक कल्पना है, मतलब जो सबने कहना है एक दूसरे को और चलते रहना है। नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ। क्यों? क्योंकि ये शायद दुनिया के बहुत सारे लोगों ने, बड़े-बड़े फिलोसोफर, पॉलिटिकल साइंस में तो वैसे आ, मतलब आ, क्या बोलते हैं, एजुकेशन से मैं सोशल स्टडीज़ या ह्यूमैनिटीज़ का विद्यार्थी नहीं हूँ, इसलिए बड़े-बड़े जो फादर्स है पॉलिटिकल साइंस के, सोशोलॉजी के, मुझे पता नहीं है वो फादर्स जो है, economics, father of economics, father of political science, father of क्या क्या, सबके फादर है। मुझे वो फादर तो मालूम नहीं क्योंकि I am not the student of that studies, लेकिन मुझे उनके ग्रैंड ग्रैंड फादर पता है क्योंकि उनका जन्म भारत में हुआ था, उनके बारे में मुझे पता है। और उन्होंने ये बात ज़रूर कही, हजारों वर्षों के अनुभव से उन्होंने ऐसे मार्ग बताए हैं, ऐसे महापुरुषों के जीवन उन्होंने बताए हैं, ऐसी कई कहानियां उन्होंने बताई है जो राम के जीवन से मेल खाती है। ऐसे तत्व बताए हैं और ऐसे तरीके बताए हैं क्योंकि राम के जीवन में ऐसी शिक्षा है, राम के जीवन में उनके पीढ़ियों का आदर्श है, राम के जीवन में उनके पास ऐसे गुरु हैं और ऐसे गुरु जिस जीवन में, जिस संसार में हो, वहां अच्छा ही होगा। और इसलिए उसके पास राम जैसा राजा है तो अकेला राजा नहीं है, राम का भाई भरत है, वो भी वैसा ही राजा है। तो ये संभव है, परंतु ऐसा समाज बनने के लिए हमें बहुत सारे परिवर्तन करना पड़ेंगे और उसके लिए हमें तैयार होना पड़ेगा। कई बार लोग सोचते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी सबसे पहले सबसे पहले पॉलिटिकल पार्टी सुधरनी चाहिए, और लेकिन आ, मैं कई बार मानता हूं कि पहले समाज पहले समाज सुधरेगा कि पहले पॉलिटिकल पार्टी और सत्ता सुधरेगी। तो कई बार साम, सामान्यतः हमारे अभी तो काफ़ी मौसम चल रहा है, सब लोग मतलब यही रखते हैं कि सबसे पहले वहीं सुधर जाना चाहिए सत्ता का केंद्र। लेकिन मैं इसके एग्जैक्टली उल्टा मानता हूँ।
और ये प्रक्रिया वास्तव में ऐसी होगी जैसे जैसे हम सुधरते जाएंगे, सो we will get, हमें वैसे वैसे लोग मिलते चले जाएंगे। तो ये हमारी परीक्षा है, हमारी, हमारा ये मतलब वास्तव में साधना है कि हम हर समय कितनी साधना कर रहे हैं, हम किस तरीके से आ, क्या अपेक्षा कर रहे हैं और हम किस तरीके से उसे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हमारा रोल क्या है वो इम्पोर्टेंट है। हमारा रोल जितना अच्छा होगा सो वैसे वैसे सुधरता चला जाएगा। हमारे देश में वैसे मैं देखता हूँ कि आम गरीब लोग जो है, सामान्य लोग, जिनको लोग ज़्यादातर लोग मानते हैं कि वो मतलब ऐसे ही किसी प्रभाव में आ जाते हैं, मैं मानता हूँ कि नहीं, हमारे देश में जितने भी परिवर्तन होते हैं या जितनी भी अच्छी बातों के लिए अच्छे परिवर्तन हुए हैं, उसमें सामान्य लोगों ने किसी भी लोभ मोह में ना आकर उसमें बिल्कुल जो देश के हित में, समाज के हित में वो किया है। इसलिए हमें विश्वास रखना चाहिए कि क्योंकि वो लोग ज़्यादातर लोग अच्छे से समझते हैं कि भगवान राम, उनको राम दिखे तो वो राम के साथ खड़े, अगर राम नहीं दिखे तो किसके साथ खड़े हो जाए, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि जो विद्वत जन है, समाज के प्रबुद्ध जन है, उनकी ज़्यादा भूमिका है। हमारे देश में तो प्रबुद्ध जन में ही कुछ ये जो राम जन्मभूमि का प्रश्न खड़ा हुआ, इस प्रश्न के पीछे सामान्य जन का विषय नहीं था। इसमें हमारा जो प्रबुद्ध जन है, इंटेलिजेंसिया, सो कॉल्ड इंटेलिजेंसिया, उनके जो संभ्रम थे उसका एक बेस्ट एग्जाम्पल, अगर इंटेलिजेंसिया को संभ्रम हो जाए तो राम जैसे विषय पर, Ram Mandir जैसे विषय पर कैसे प्रश्न खड़े होते हैं, इसका एक एग्जाम्पल है। मतलब ये आने वाली पीढ़ियों को एग्जाम्पल के रूप में पढ़ाना चाहिए कि इसीलिए हमारे इंटेलिजेंसिया को पोल्यूट नहीं होने देना चाहिए, उनकी बात स्पष्ट रहनी चाहिए। और इसलिए मुझे लगता है कि ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। कई बातें कम्युनिकेट होनी चाहिए। मैं कई लोगों से देश में बात करता हूँ, विदेशों से बात करता हूँ, तो ध्यान में आया कि बहुत सारी बातें अरुण जी अभी भी कम्युनिकेट नहीं है। आज मैं शायद आपको बता भी रहा था कि बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि मालूम ही नहीं उनको, मतलब रोज़ पेपर में आता है, मीडिया में आता है, वो कहते हैं कि वो मोदी जी आए और मोदी जी ने ज़मीन दे दी इसलिए मंदिर बन गया। उनको नहीं मालूम है कि कोर्ट में केस चली, कोर्ट में ये हुआ, इतना संघर्ष हुआ, इतने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस आए, उसके बाद ये हुआ। तो मुझे लगता है कि ये बातें बहुत डिटेल में लोगों को कम्युनिकेट होनी चाहिए। संघर्ष, अभी कोई एक पॉलिटिकल संघर्ष हुआ ऐसा लोगों को लगता है, किसी एक, किसी एक संस्था ने, किसी एक लोगों ने अपने सत्ता के लिए संघर्ष किया, ऐसे कई लोगों को कम्युनिकेट है ऐसा। ये अभी अभी की बात है। उनको मालूम होना चाहिए कि ये संघर्ष आपके, मेरे, सबके दादा परदादा, दादी परदादी सबने किया है।
हम सब उसकी लिगेसी है हमारे पास 500 वर्षों की, और केवल अयोध्या की नहीं, ऐसे जितने भी श्रद्धा के स्थान हैं उन सब के लिए ऐसे संघर्ष की कहानी है। धीरे धीरे वो कहानी भी सारी समाज के सामने अच्छे से लानी पड़ेगी। और क्योंकि राम तो हमारे देश में सब भाषा में है, सब जाति समुदाय में है, सब लोक भाषा में है, सब काल में है। मतलब राम तो मुझे लगता है कि हर जगह उपस्थित है भारत में, हर तरीके से है। और इसलिए आज ये हमारा जो विषय है, समाज में आजकल ये भी चर्चा होती है कि क्या हमें भूल जाना चाहिए या अपने स्वाभिमान के लिए संघर्ष करना चाहिए। अगर अनाठाई संघर्ष नहीं होना चाहिए, लेकिन जहाँ अस्तित्व का प्रश्न है, अस्मिता का प्रश्न है, अपने पहचान का प्रश्न है, वहाँ संघर्ष करना चाहिए। वहाँ जो संघर्ष नहीं करते वो समाज कमजोर रहता है और वो मिट भी जाता है। तो इसलिए वो संघर्ष करना चाहिए। दूसरा प्रश्न आता है कि एक ने मुझे प्रश्न पूछा कि Ram Mandir अयोध्या में बनने से, विदेशी थे, उन्होंने मुझे पूछा कि भारत में शायद Ram Mandir बनने से, मैंने कहा सभी खुश है, उन्होंने कहा नहीं हिंदू खुश होंगे। मैंने कहा नहीं, हिंदू क्यों खुश होंगे, हिंदू क्यों खुश होंगे, मुसलमान भी खुश होंगे। उन्होंने कहा मुसलमान क्यों खुश होंगे? मैं कहा मुसलमान के रिश्तेदार है क्या बाबर? थोड़ी ना रिश्तेदार है। मैंने कहा अगर बाबर का उनका कोई रिश्ता है तो बाबर के विक्टिम है वो, कोई रिश्तेदार थोड़ी है। और जो भारत में मुसलमान है उन्होंने थोड़ी Ram Mandir तोड़ा था। तो मैंने कहा अगर गलत रिश्तेदारी कोई बनाएगा तो फिर गलत साइड में खड़ा होगा, फिर गलत सारी प्रॉब्लम खड़ी होगी। सही रिश्तेदारी समझ में आ गई तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने कहा बहुत सारे लोगों को खुश है बहुत लोग, क्योंकि रिश्तेदारी समझ में आ गई है कि रिश्तेदारी हमारी है कहाँ। तो ये बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो समझाने पड़ेंगे लोगों को। और एक विषय है, जैसे कई लोगों ने कहा कि भाई कि मतलब ये जो आ, मंदिर है, मतलब ये जो बातें हैं, तो इसमें उन लोगों को पता नहीं है कि कोर्ट में रिजल्ट हुआ, रिजल्ट के बाद ये रिजल्ट हुआ, रिजल्ट के बाद ये रिजल्ट के बाद मुसलमानों के पक्ष के जो थे उनको उन्होंने उनको भी ज़मीन दी गई और उन्होंने ज़मीन स्वीकारी और वहाँ उन्होंने उस उसके लिए उसका अपना कार्य भी प्रारंभ किया। तो ये बातें देश को और दुनिया को भी कम्युनिकेट होनी चाहिए, क्योंकि मैंने देखा भारत के मीडिया ने तो बहुत अच्छा काम किया, परंतु कुछ पश्चिम में भी कुछ ऐसे मीडिया के सूत्र हैं कि जिन्होंने अभी भी लिखा है कि भाई ये उनको शायद पूरा रिसर्च वगैरह करते नहीं है वो, शायद इसलिए कुछ उन्होंने आधी अधूरी जानकारी दी। तो ये पूरे दुनिया को खड़े होकर बताना पड़ेगा कि भारत क्या है, भारत की परंपरा क्या है, भारत का राम से क्या संबंध है, Ram Mandir क्या है, उसका महत्व क्या है और कैसे ये इससे सभी को खुश होना चाहिए।
मैं कई लोगों को कहता हूँ कि आप लोग तो ये खुश होना चाहिए कि इतने शांति से और अच्छे से ऐसे कई सारे प्रश्नों का आने वाले समय में समाधान होगा और पड़ोसी देशों से थोड़ी ना हम सीखेंगे कि मतलब आपस में झगड़ा किया जाए। तो नए समय की नई बातें हैं और मुझे लगता है रास्ते निकलेंगे। लेकिन जो देश में जो भारत का हजारों वर्षों का इतिहास है, उसका जो स्वाभिमान है, उसके साथ स्पष्ट शुद्ध बुद्धि से समाज अगर इस बात समझता है और खड़ा होता है तो फिर सारे लोग उस राष्ट्र के उस प्रामाणिक भाव से, उसकी राष्ट्रनिष्ठा के साथ खड़े होते हैं, राष्ट्र आगे बढ़ता है। तो यही भारत का भूतकाल था, वर्तमान में कुछ आगे पीछे हुआ होगा, परंतु भविष्य भविष्य काल भी अच्छा वैसा ही भविष्य काल है। तो इस दृष्टि से आज मुझे लगता है कि राम जी की हम पर कृपा है। रामनवमी के दिन पर हम सब लोग ऐसे पुस्तकों के विमोचन करने के लिए एकत्रित हुए हैं। आपको पुनः एक बार रामनवमी की शुभकामना।